CA Abraham versus ITO, sir 41 ITR 425 Supreme Court judgment है sir, it is in relation to penalty. और अप्रिशिएट कीजिएगा, और ऐसी सेम जजमेंट है CWT versus Ellis Bridge Gymkhana, ये ऐसी बहुत सारी जजमेंट आपने पढ़ी होंगी in relation to Supreme Court या फिर या फिर high court, where the Supreme Court said that nobody can be taxed on presumption. What I want to say कि अगर आपको इनकम टैक्स के दायरे में आना है, अगर इनकम टैक्स आप पे लगना है या फिर कोई भी टैक्स लगना है आप पे, तो उस दायरे में आना बहुत जरूरी है। तो प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा सर, हमेशा ध्यान रखिएगा कभी भी कोई फिस्कल लॉ हो, चाहे वो जीएसटी है, चाहे वो प्रोफेशनल टैक्स है, चाहे वेल्थ टैक्स है, चाहे गिफ्ट टैक्स है, चाहे इनकम टैक्स है, हमेशा सर क्योंकि कोई लॉ आप पे या तो टैक्स की लायबिलिटी लगा रहा है या फिर पेनल्टी लेवी कर रहा है, तो it is nothing but a civil liability. If some law is fastening a civil liability on you, then you have to read it very very strictly. तो what I want to say, हमेशा ध्यान रखना है when you read fiscal law, since it is a fastening a civil liability, तो हमेशा एक थंब रूल लेना है कि सर आपको लिटरल इंटरप्रिटेशन करना है। तो what I want to से, जो लिखा है उतना ही पढ़ना है। You can't add anything, you can't delete anything. मैं कह रहा हूं आपको सर, कोई भी चीज आप अपने आप से ऐड नहीं कर सकते। अगर वर्ड ऑफ भी लिखा हुआ है तो ऑफ का भी मतलब होना चाहिए। Now then there was second judgment आप नोट कर लें sir, vegetable products 88 ITR 192, 88 ITR 192. It reiterated what was said by Supreme Court in 41 ITR 425 that literal interpretation has to be there. But उन्होंने दो चीजें और बोली। पहला, पहली बात उन्होंने बोली कि sir there is a difference between absurd result and absurd meaning. Absurd result and absurd meaning. Sir absurd result क्या होता है? Let us से कुलदीप जी ने एक इंटरप्रिटेशन किया सेक्शन का, और इस सेक्शन की इंटरप्रिटेशन से मान लीजिए टैक्सेशन हो ही नहीं पा रहा, क्योंकि मैंने बताया क्योंकि आपको आ, कोई भी टैक्स बाय प्रिजम्पशन नहीं हो सकता, या फिर कहीं पे डबल टैक्सेशन हो रहा है, या फिर डबल डिडक्शन मिल रही है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको, चलिए मैं एग्जांपल दो, दो सेकंड बाद देता हूं। तो मान लीजिए डबल डिडक्शन मिल रही है, तो अप्रिशिएट करें Supreme Court said when there is a case of absurd result, absurd result, तो ऐसे केस के अंदर वहां पे कोर्ट कुछ नहीं कर सकता। It is the duty of the court to step in. Sir sorry, is the duty of the parliament to step in. Sir legislature step in करेगा, वो एनोमली को ठीक करेगा। जैसे मैं एग्जांपल देके समझाता हूं आपको सर, फाइनेंस एक्ट 2023, फाइनेंस एक्ट 2023 में क्या हुआ सर, आपको याद होगा सर, पहले जब आप इंटरेस्ट पे करते थे in relation to house property, तो होता क्या था सर, हम सेक्शन 24 में डिडक्शन भी लेते थे और सेक्शन 48 के अंदर हम इसको सर कॉस्ट टैक्सेशन का पार्ट ही मान लेते थे। Because हमारा ये कहना था कि, और बहुत सारे लोगों का व्यू था और कुछ जजमेंट्स भी थी जो ये बोलते हैं कि सर हर एक कंप्यूटेशन अपने आप में कोड है, पॉसिबिलिटी हो सकती है डिडक्शन दो दो जगह मिल जाए।
तो इस बात को दूर करने के लिए it is a absurd result in relation to, to the department to remove this anomaly. Sir 2023 में प्रोस्पेक्टिवली अमेंडमेंट करी, जहां पर उन्होंने बोला अगर आप सेक्शन 24(1 में डिडक्शन ले रहे हैं तो सेक्शन 48 के अंदर आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में ऐड नहीं कर पाएंगे। तो what I want to से, ऐसे केस में जब एब्सर्ड रिजल्ट आ रहा है तो it is a duty of the legislature और parliament to step in and to remove the anomaly. Sir court कुछ नहीं कर पाएगा। पर what do you mean absurd meaning? Absurd meaning का मतलब ये होता है कि मान लीजिए अशोक सर ने कोई एक सेक्शन पढ़ रहे हैं, उसका कुछ मीनिंग निकल ही नहीं पा रहा, या फिर कुछ बात बनी नहीं पा रही है, मतलब कुछ वर्डिंग कुछ इस तरीके से लिखे हुए हैं, कॉमा ऐसे लिखा हुआ है, कॉमा को पढ़ो ऐसे होता है। तो ऐसे केस में हमेशा, अब मैंने आपको बताया थंब रूल के लेना लिटरल इंटरप्रिटेशन, पर प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा जब आपका कोई मीनिंग नहीं निकल पा रहा तो ऐसे केस के अंदर you have to go for purposive interpretation also, कि what is the purpose, what is the objective behind the law. जैसे एग्जांपल लेता हूं आपको, अगर, अ, वो पर्टिकुलर अमेंडमेंट जो हुई है या पर्टिकुलर लॉ जो है वो क्यूरेटिव नेचर है, क्लैरिफिकेटरी है, तो रेट्रोस्पेक्टिव पढ़ेंगे आप। जैसे मैं बात करता हूं 43 C A, 56 to 10, fifty, fifty C, fifty C, जहां पे वो 10% पहले 5% वाला क्वेश्चन था और फिर 10% वाला क्वेश्चन डाला, तो ये सारे के सारे क्या है सर? सर ये क्यूरेटिव नेचर है, तो ऐसे केस में रेट्रोस्पेक्टिव पढ़ेंगे। या फिर कोई लॉ, जैसे मान लीजिए 36 वन वी ए की बात करता हूं, जहां पे एक्सप्लेनेशन ऐड करी, initially we are reading those explanation as, uh, uh, as basically prospective in nature, because एक नई लाइबिलिटी क्रिएट कर रहा था जब 36 वन बी और 43 बी की बात कर रहा था, पर after the judgment of Checkmate now those particular explanation has become a clarificatory. तो अप्रिशिएट कीजिएगा, आपको कोई बंदा ये नहीं बोल सकता कि सर ये एक्सप्लेनेशन 2021 से डाली है। फर्दर मान लीजिए तेरे को पॉसिबिलिटी, अगर मान लीजिए कोई लॉ एंटी अब्यूज प्रोविजन है, जैसे मैं फोर्टी ए थ्री की बात करता हूं, अभी हम डिस्कस भी करेंगे, टू एस एस की बात करेंगे, एस टी की बात करेंगे, तो टी की बात करेंगे, 68, 69, एबीसीडी की बात करेंगे, तो ये सारे सेक्शन या फिर 50 सी, 43 सी ए, 56 टू 10, ये सारे के सारे एंटी अब्यूज प्रोविजन है। They have, they have been entered into legislation just to curb black money. तो कोई भी लेजिस्लेशन जहां पे you want to curb black money, तो इन that case सब पहले it is a duty of the department. Sir initial burden पहले डिपार्टमेंट के ऊपर है। प्लीज अप्रिशिएट करें, जब भी किसी लॉ को पढ़ना है, जब भी किसी लॉ को पढ़ना है, अप्रिशिएट कीजिएगा सर, आपको ये समझ में आना चाहिए अगर लिटिगेशन की प्रैक्टिस करनी है, इनिशियल बर्डन किसके ऊपर है। अगर इनिशियल बर्डन आपके ऊपर है तो अप्रिशिएट करें, पहले बर्डन आप अपना सेटिस्फाई करेंगे। हमेशा बर्डन सर उसी व्यक्ति पे रहता है जिसपे इनिशियल बर्डन रहता है, सिर्फ ओनस ऑसिलेट होता है। फिर से बोल रहा हूं, ओनस ऑसिलेट होता है। बट I want to से, मान लीजिए जैसे 37 वन की बात करते हैं, 37 वन के अंदर जो इनिशियल बर्डन है that is on the assessee to prove it कि पहली बात तो ये 30 से 36 में नहीं आ रहा, पर्सनल एक्सपेंडिचर नहीं है, कैपिटल एक्सपेंडिचर भी नहीं है, और दूसरी बात it has been let out expended also. उसके बाद सर ओनस शिफ्ट होगा, पर पॉसिबिलिटी है कुछ ऐसे सेक्शन में हो सकता है जहाँ पे इनिशियल बर्डन सर डिपार्टमेंट के ऊपर हो। जैसे मान लीजिए एग्जांपल लेता हूँ thirty six one three, thirty six one three के अंदर अगर मान लीजिए मैं इंटरेस्ट, अ, मैं लो, लोन, अ, कोई मैंने अनसिक्योर्ड लोन ले रखे हैं इंटरेस्ट के, जिस पे इंटरेस्ट पे कर रहा हूँ, पर मैंने कुछ एड-, कुछ इन्वेस्टमेंट कर दी है जहाँ पे जो इंटरेस्ट बियरिंग नहीं है, प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा, राइट, इंटरेस्ट बियरिंग नहीं है। In that case sir initial onus तो मेरे पे है, पर मान लीजिए मेरे पास ओन्ड कैपिटल या फिर interest free funds already available है, से कैपिटल पड़ी हुई है, मेरे पास शेयर कैपिटल पड़ी हुई है, मेरी नेटवर्थ छह करोड़ रुपए है लेकिन इन्वेस्टमेंट मैंने पाँच करोड़ रुपए की है, तो प्रिजम्पशन हमेशा क्या रहती है कि सर ये जो मैंने इंटरेस्ट फ्री इन्वेस्टमेंट करी है ना, ये कहाँ से करी है, it is from कहाँ से, from interest free capital. In that case the initial burden is on the revenue to prove it that it is not so. तो प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा, जब भी हम लिटिगेशन में लड़ाई करते हैं in relation to ITAT, CITP, तो बहुत सारे केसेस कई बार आप इस बेस पे जीत जाते हो कि इनिशियल बर्डन ही सामने वाले ने सेटिस्फाई नहीं किया, या फिर सर कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं ले पाता क्योंकि आप इनिशियल बर्डन आपके ऊपर था, आपने प्रूव नहीं कर पाया। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, अभी 27 जुलाई 2023 को एक ऑर्डर पास हुआ है, अ, Delhi ITAT, it has been argued by me. अब इस केस में क्या था, it is a matter of search, please छह साल के केस थे तो, और सत्ताईस, अभी 27, अ, जुलाई को रिजल्ट आया इसका और डिवीजन बेंच का था। तो इस केस में क्या था, there is a search matter, और सर्च मैटर के अंदर सर, अ, सर्च मैटर में क्रॉस अपील्स थी तो 12 अपील्स थी। तो what we argued in relation to that source search matter, हमने ये आर्ग्यू किया कि सर एक सौ बत्तीस चार ए में जो प्रिजम्पशन दी हुई है या फिर जो सेक्शन 292 से प्रिजम्पशन दी हुई है सर, वो दोनों के लिए, क्योंकि हमने ये प्रूव कर दिया कि सर पहली बात तो सर जो बुक्स अकाउंट पकड़े गए थे ड्यूरिंग the search और जो मैंने आईटीआर भरी है उसमें कोई चेंज नहीं है, और एक सौ बत्तीस चार में प्रिजम्पशन दी जाती है कि भैया जो मनी बुलियन मिला है वो उसी बंदे का है जिसके हाथ, जिसके पास मिला है। और दूसरी बात उन्होंने बोला जो बुक्स अकाउंट जो मिलेंगी ना, they are presumed to be true and correct. तो ये प्रिजम्पशन है ट्रू एंड करेक्ट, तो हमने बोला my lord it's a double edge sword, double edge sword in the sense it is not only available to the department but to the assessee also. अब डिपार्टमेंट हमें ये बोल रहा था कि प्लीज आप ये प्रूव करें जो परचेजेस आपने डाले, जो किए हैं, जो परचेजेस आपने किए हैं, ये बोगस, ये बोगस नहीं है, ये फोर्टी थ्री का डिसअलाउंसेस ये सही ठीक, ये 43 का डिसअलाउंस क्यों नहीं होना चाहिए। तो हमने, मैंने बोला my lord sir initial burden तो डिपार्टमेंट के ऊपर है, पहले डिपार्टमेंट एलेज करेगा, हम भी तो ये, हम भी तो ये बात बोल रहे हैं वो ट्रू एंड करेक्ट है। तो सेक्शन 101 ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट क्या बोलता है कि वो ये बोलता है one who alleges has to prove it. Now it's a department who is proving it कि भैया ये books account true and correct नहीं है। When the department is proving this, this books account are true and correct, not correct, तो initial burden is on the revenue to prove it. In that very sense sir we won the case. Appreciate कीजिएगा। तो what I want to से, हमें ये समझना भी बहुत जरूरी है कि इनिशियल बर्डन किसके ऊपर है। Now When I, when I go to vegetable products के बाद जब हमने डिस्कस कर लिया तो इसमें एक पॉइंट और डिस्कस किया वेजिटेबल प्रोडक्ट्स के अंदर, जो एक और जो मैंने बोला एक ग्राउंड और, they said कि मान लीजिए किसी सेक्शन की या फिर किसी की सेक्शन की लैंग्वेज ऐसी है, it is ambiguous, it is bound to have two interpretation. तो one which is favouring assessee, one which is favouring assessee has to be taken. जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको दो, अदरवाइज आप देखोगे हर चौथी पांचवी जजमेंट के अंदर वेजिटेबल 88 आईटीआर 192 को यूज कर लेते हैं। अभी 25 मई को मुंबई ट्रिब्यूनल ने सेक्शन 54 के कंटेक्स्ट में एक ऑर्डर पास किया है। और that in that particular issue there were two judgment, one is of Madras High Court, other was Karnataka High Court. एक हाई कोर्ट फेवर में था, एक हाई कोर्ट फेवर में नहीं था। तो in this case relying on the judgment of 88 ITR 192, क्योंकि मुंबई आईटीएटी का जुडिशियल हाई कोर्ट कौन है? बॉम्बे हाई कोर्ट, और बॉम्बे हाई कोर्ट का कोई डिसीजन नहीं था। तो relying on this 88 ITR 192, sir Mumbai ITAT said the view which is favouring assessee has to be taken. तो ये बात ध्यान रखने वाली बात है कि प्लीज अप्रिशिएट करें, कभी भी एक्ट में एनोमली है, दो इंटरप्रिटेशन आ रही है, तो one which is favouring assessee has to be taken. Now अगर मान लीजिए किसी भी आप लॉ लिटिगेशन के अंदर हैं और आपको लगता है कि मुझे ये समझना है प्रोविजो का मतलब क्या है, आपको समझ में आता है एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या है, आपको पता लगता है समझना है कि सर्कुलर का मतलब क्या है, कि सर्कुलर की इंटरप्रिटेशन किसे कहते हैं, प्रीएम्बल किसे कहते हैं, मेमोरेंडम एक्सप्लेनिंग the bill की इंटरप्रिटेशन कैसे, सेक्शन की इंटरप्रिटेशन कैसे की जाती है, कब पर्पसिव की जाती है, कब लिटरल वाली की जाती है। तो अप्रिशिएट करें, दो जजमेंट बता रहा हूं। One is AUDA, Ahmedabad Urban Development Authority, और दूसरा है सर न्यू नोबल। एक करीबन 142 पेज का है और एक करीबन 52 पेज का जजमेंट है। ये दोनों जजमेंट पढ़े, चाहे आपका 1023 सी सेक्शन 215 में कोई काम नहीं है, पर read this judgment para one number 190 onwards I believe from AYUDA, और para number 50 to 50 onwards I sheet I believe New Noble. तो इन पर्टिकुलर पैराग्राफ्स को पढ़ेंगे आपको बहुत ज्यादा क्लैरिटी आएगी। This judgment came on 19th of October 2022, तो रिसेंट जजमेंट है, please read it very carefully. Now दो जजमेंट और समझ लें sir, GVK Industries versus ITO, GVK Industries versus ITO. Sir this is judgment of 332 ITR 30, 332 ITR 30, in which Supreme Court dealt with the Latin maxim called unius est exclusion alterius, unius est exclusion alterius, which said that that express mention of one thing means exclusion of others. मतलब let us say कि सेक्शन में लिखा हुआ है A B C D E F, तो इसका मतलब एक्स वाई जेड एक्सक्लूडेड है। मैं फिर से बोल रहा हूं सर, जहां पे किसी सेक्शन में अगर A B C D F लिखा हो तो एक्स वाई जेड एक्सक्लूडेड माने जाएंगे।
एक और जजमेंट नोट कर ले सर, 438 ITR 174, 438 ITR 174, Mitsubishi corporation, Mitsubishi corporation, Mitsubishi corporation said कि दो, जैसे मैंने बताया कि सर 88 आईटीआर 192 में समझाया था कि लॉ विच इज फेवरिंग एसएससी और क्यूरेटिव होगा तो कैसे बढ़ना, ऑल that सब हमने हम डिस्कस कर लिया। तो supreme court in this particular judgment has said one more thing, he said कि एक और तरीका है, अगर आपका लॉ एम्बिजियस है, क्लैरिटी नहीं है, if you want to know what, what the provision of old law is saying, please read the amendment. He said कि अगर आपको जानना है ओल्ड लॉ क्या कह रहा है तो प्लीज अमेंडमेंट पढ़ें। तो अमेंडमेंट आपको बताएगा कि अमेंडमेंट क्यों हुई है, क्या मिसचीफ था, क्या हो रहा था, इससे आप ओल्ड लॉ पढ़ सकते हैं। जैसे एग्जांपल देता हूं आपको मैं, let us read. Uh, मैं और अगेन मैं आपको बता दूं सर, मैं हर जगह बोलता हूं, मेरा पर्सनल मानना है 2012 के बाद अगर कोई टेक्निकल बजट था that was 2023। 2023 is basically sir correction of anomalies, various anomalies has been corrected. One of the anomaly जो एब्जर्व रिजल्ट लेके आ रहा था, एनोमली मतलब observed result as per the revenue. One of the issue is section 55। Section 55 में क्या होता सर, होता क्या था अभी तक, क्या होता था कि नॉर्मली जब हम कोई भी, आप जब कैपिटल गेन कैलकुलेट करते हैं तो कैपिटल गेन का मतलब होता है consideration minus cost of acquisition. तो मतलब अप्रिशिएट करें सर गेन कैलकुलेट करना है, सिर्फ कंसिडरेशन पे टैक्सेशन नहीं हो सकता। अभी देखिए आप 149 वन बी पे दो तीन जजमेंट्स आ गई हैं जहां पे मान लीजिए सर एसेट तो 1 करोड़ का बिका, 70 लाख का बिका, तो उन्होंने बोला यार कैपिटल गेन में तो लॉस था, कैपिटल गेन तो 50 लाख से कम का था, तो आप ये 3 साल की मियाद कैसे खोल सकते हैं? तो इसका मतलब सर कैपिटल गेन का मतलब क्या है, consideration minus sir cost acquisition. तो अप्रिशिएट करें, there was judgment of BC Srinivas Shetty जो हम यूज करते थे बहुत सारी जगह पे, जहां हम बोलते थे कि सर जहां पे कॉस्ट एक्विजिशन डिटरमिनेबल नहीं है और जहां पे सेक्शन 55 के अंदर सर जहां पे आपने कॉस्ट एक्विजिशन को निल नहीं माना है, राइट, तो ऐसे केस के अंदर consideration minus not applicable is equal to not applicable, इसका मतलब कंप्यूटेशन मैकेनिज्म फेल हो गया, ये कैपिटल रिसीट बन गया because कंप्यूटेशन मैकेनिज्म फेल। इसका मतलब बहुत सारे एसेट ऐसे होते थे जिसकी कॉस्ट एक्विजिशन डिटरमिनेबल नहीं है और ऐसे केस के अंदर सेक्शन 55 चुप भी रहता था, तो हम बोलते थे भैया नॉट एप्लीकेबल है। Now section 55 has been amended prospectively from 1 April 2023, where they said, where they said कि भैया कोई भी राइट, कोई भी इंटरेस्ट इन कोई कैपिटल एसेट के अंदर, कोई भी टेंजिबल एसेट, इनटेंजिबल एसेट्स के अंदर, तो अप्रिशिएट करें। अब उन्होंने अगर बोला इसकी वैल्यू डिटरमाइनेबल नहीं है, कहीं नहीं लिखी, तो उसकी वैल्यू नील मान लीजिए। तो अप्रिशिएट करें, now is going to very very difficult in relation to capital asset ये प्रूव करना कि भैया, कि भैया क्या कंप्यूटेशन मैकेनिज्म। अब मान लीजिए, अ, has been framed. तो प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा। नाउ अगर आपको जानना है ओल्ड लॉ क्या था, सब पुराना लॉ पढ़े, इसका मतलब, इसका मतलब 31 मार्च 2023 से पहले बहुत सारे ऐसे एसेट होते थे जिसके अंदर आपकी कॉन्स्टिट्यूशन सर ना तो डिटर्मिनेबल है और ना कि निल है। Clear sir? Now, now since we are discussing on tax audit, दो जजमेंट्स और बता रहा हूं, वो आप नोट कर ले क्योंकि मैं अगले, अ, सेमिनार में भी आपको जजमेंट्स बताऊंगा, राइट। वो जजमेंट पहला क्या है सर, कई बार आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा, क्योंकि बैलेंस शीट तो नॉर्मली कई बार आप अकाउंटिंग प्रिंसिपल से बना रहे हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना रहे हो। Then there was judgment of Tapadia Tools, Tapadia Tools, Supreme Court, when they said that sir accounting principle और टैक्सेशन प्रिंसिपल्स का अलग-अलग काम है। सर अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स का टारगेट क्या है सर, आपकी जो बैलेंस शीट है, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, क्या ट्रू एंड फेयर पिक्चर दिखा रहा है नहीं दिखा रहा। तो वेरास टैक्सेशन प्रिंसिपल्स का टारगेट क्या है, किसका टारगेट है कि क्या कौन सी इनकम सर आपने इनकम टैक्स में ऑफर करनी है, कौन सी इनकम टैक्सेबल है, कौन सी इनकम एग्जेम्प्ट है, किस पे डिडक्शन मिलेगी। तो अप्रिशिएट करें सर, उन्होंने बोला दोनों का दायरा अलग-अलग है। तो कभी भी इनकम टैक्स में अगर अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स और सर टैक्सेशन प्रिंसिपल का टकराव होगा, कभी भी टकराव होगा तो हमेशा ये मान ले सर टैक्सेशन प्रिंसिपल जीतेगा। और ये बात समझ में आई तो आईसीटी समझ में आएगा। जो दो, दो I am going to cover it on, uh, on Thursday. तो अप्रिशिएट करें सर, जब भी लड़ाई होगी टैक्सेशन प्रिंसिपल्स की और अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स की, हमेशा टैक्सेशन प्रिंसिपल जीतेगा। दूसरी बात सर, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स पे आप तभी रिलाय अपॉन कर सकते हैं जब सर टैक्स उस बात पे चुप है, it is a silent on that particular subject. तो ऐसे केस के अंदर आप अकाउंटिंग प्रिंसिपल के हिसाब से खर्चा वगैरह क्लेम कर सकते हैं। मैं क्लियर हूं आपको सर? जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको, one, one way is to matching concept. अभी समझाऊंगा आपको कि मैचिंग कंसेप्ट कैसे कहते हैं। जब हम एक्सपेंडिचर की बात करेंगे तो one way is matching concept, right now clear sir? Now एक और जजमेंट नोट कर ले sir, Godhra electricity, again Supreme Court, Godhra electricity said कि सर बुक एंट्री से कुछ फर्क नहीं पड़ता सर, इनकम टैक्स में टैक्सेशन हमेशा रियल इनकम का होगा अनलेस सेड अदरवाइज। मैं फिर से बोल रहा हूं sir, Godhra electricity said, Supreme Court said sir आप बुक एंट्री क्या कर रहे हो, हार्डली में डिफरेंस सर, इनकम टैक्स में टैक्सेशन हमेशा रियल इनकम का होगा unless said otherwise. Unless said otherwise कहां पर सर, अगर इनकम टैक्स एक्ट में कुछ और का हो, जैसे मान लीजिए कहीं पे डीमी फिक्शन क्रिएट किया गया है तो सर वो इनकम टैक्सेबल हो जाएगी, पर जहां पे सर डीमी फिक्शन चुप है और प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा वो रियल इनकम भी नहीं है, तो हाइपोथेटिकल इनकम पे आप टैक्स नहीं देंगे। मैं क्यों आपको सर कुछ कंसेप्ट समझने बहुत जरूरी है, क्योंकि जब टैक्स ऑडिट करेंगे इन सब की इश्यूज, ये सारे के सारी चीजें हम यूज करेंगे कहीं ना कहीं, राइट।